नमस्कार दोस्तों, बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि Sushant Singh Rajput अब हम लोगों के बीच में नहीं रहे। कल की घटना है, आप लोगों को पता ही होगा कि किस तरह से उन्होंने आत्महत्या किया। वे एक उभरते हुए कलाकार थे, जीवन में सफल थे। जब वे इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम दिए तब भी वे छठा रैंक लाए थे। सीरियल से शुरू किए थे, पटना शहर के रहने वाले थे और सीरियल से वे फिल्म तक गए थे, जो कि बहुत सारे एक्टर का सपना होता है कि फिल्म तक पहुँचे, तो वो फिल्म का भी सफ़र तय किए। दौलत शोहरत मिली उन्हें, जिसका जो है हर लोगों का ख्वाहिश होता है। ये पहला सेलिब्रिटी नहीं है जो इस प्रकार के कदम उठाए, या पहला सफल व्यक्ति नहीं है जो इस प्रकार के कदम उठाए हैं। अब क्या कारण हो सकता है आत्महत्या का? आत्महत्या का अगर देखा जाए तो दो कारण हैं। अगर ये दो बातें उनके जीवन में होती तो वे आज आत्महत्या नहीं करते। पहला कारण जो है, हमारी एक परंपराएं थी या परंपराएं हैं, जो हिंदू समाज होता है वो सिर्फ भौतिकतावाद की तरफ दौड़ रहा है। सुख सुविधा वो जीवन में चाहता है, लेकिन पिछले दस बीस सालों में देखा जाए तो सुविधाएँ तो बहुत बढ़ी है। लोग साइकिल से मोटरसाइकिल फोर व्हीलर तक आ गए हैं, लेकिन सुख नहीं हुआ है, शांति नहीं हुई है। आज जितने तलाक हो रहे हैं, पहले उतने तलाक नहीं थे। तो सुविधाएँ बढ़ी है, सुख नहीं है, लोगों के बीच में संतोष नहीं है। तो इसके लिए जीवन के शुरुआती टाइम में ही माता पिता का ये कर्तव्य होना चाहिए कि जिस तरह से बच्चों को टॉप लेवल तक पहुंचाना चाहते हैं, चाहे क्लास में टॉप हो या कैरियर में टॉप हो, इसी प्रकार से उनको शुरुआती जीवन में ही बच्चे को अध्यात्म से भी जोड़ना चाहिए। ये हिंदू समाज का दुर्भाग्य है कि उसकी शिक्षा न तो स्कूल कॉलेजों में दी जाती है अध्यात्म के बारे में। जो सीरियल से देखते हैं वो ज़्यादातर सुनते हैं, और सीरियल में जो है मनोरंजन के लिए भी बहुत कुछ को जोड़ा जाता है, तो वो हकीकत नहीं है। तो अध्यात्म को अगर जोड़ा गया, अगर वो गीता का पाठ कर रहा है अपने जीवन में, गीता का एक एक जो श्लोक है उसे भी अगर अध्ययन कर रहा है, तो जीवन में एक आत्मबल मिलता है। उसे लगता है कि एक परम शक्ति है जो हमें हर परिस्थिति में मदद करता है। उसका एक आत्मविश्वास अलग होता है। अध्यात्म से जुड़े होने के कारण, जैसे कि रामायण में भी लिखा है कि बड़े भाग्य मानुष तन पावा, हिंदू समाज में यह पुनर्जन्म को मान्यता है। तो बहुत सारे जन्म हैं जिसमें कि बहुत अगर पुण्य किया रहता है, बहुत खुशकिस्मती से मनुष्य का शरीर मिलता है। और जब ऐसा लगे कि ये जीवन अब अपना नहीं है, तो उस समय क्या करना चाहिए?
कि एक बार ज़रूर सोचना चाहिए कि ठीक है, मुझे अपने लिए नहीं जीना है, क्या मुझे मेरी किसी और को ज़रूरत है? अगर उत्तर हाँ मिलता है, हाँ तो मिलेगा ही। अगर उत्तर हाँ मिलता है तो एक बार उन लोगों के लिए जीने के लिए सोचें। दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको देखने वाला नहीं है। अगर ऐसे में जो हम दूसरे के लिए जब जीना चाहते हैं तो एक खुशी मिलती है और हम अपने लिए भी जीना सीख लेते हैं। पहला जो कारण है तो अध्यात्म को ज़रूर जोड़ना चाहिए। मुस्लिम जो समाज है उसमें हर एक बच्चा शुरुआती दौर से ही कुरान का पाठ करता है। अगर आप आत्महत्या का सर्वे करें तो सबसे ज़्यादा आपको आत्महत्या जो है हिंदू समाज में देखने को मिलेगा। इसीलिए जीवन में आध्यात्मिकता को तो जोड़ना ही पड़ेगा। आप जो भी काम कर रहे हैं वो कीजिए, जैसे रहना है, जो पहनना है, सब कुछ कीजिए, लेकिन एक आध्यात्मिकता को जीवन में जोड़िए, भगवान को अपने संग लाइए। अगर भगवान को नहीं ला रहे हैं तो एक जो है परम शक्ति को तो मानिए ही, क्योंकि वही एक शक्ति है जो पूरा विश्व को संचालित कर रहा है, जो हमारे बस से भी कुछ ऊपर उठ के है। तो इसे आपको स्वीकार करना पड़ेगा, जो इस चीज़ को लोग नहीं करते हैं। जितने बड़े सफल व्यक्ति हैं या जितने बड़े लोग टॉप लेवल पर जाते हैं तो नास्तिकतावाद की ओर तरह चले जाते हैं, या फिर उन्हें फुर्सत नहीं होती है कि वो अध्यात्म से भी जुड़े। अपने आप को वो कहते हैं कि मेरे पास समय कहाँ है, बस पाँच मिनट के लिए ध्यान कर लो। अब अगर दूसरा कारण देखें तो दूसरा कारण जो हो सक है वो एक सफल व्यक्ति के लिए, खास करके जो सेलिब्रिटी होता है, वहाँ पर एक चकाचौंध की दुनिया होती है। बाहर से तो सब कुछ बड़े ही चकाचौंध नज़र आता है, लेकिन अंदर उतना ही अंधेरा होता है। जब पैसे आना शुरू होता है तो बहुत पैसा आता है। जीवन में आज का जो दौर चल रहा है अर्थ युग का, उसमें पैसा खुशी देता है और पैसा ही दुख देता है, डिप्रेशन देता है। तो ऐसे में उन लोगों के पास जब पैसे की कमी हो जाती है, उन लोगों का रहन सहन बहुत ही उच्च लेवल का हो जाता है। नौकर चाकर दो चार रहते हैं, बड़े बंगले में रहना, अगर वो बंगला खुद का नहीं है तो उसका तो रेंट देना ही पड़ेगा। ऐसे में अगर पैसा नहीं कम पड़ रहा है, दोस्तों के संग घूमना फिरना या फिर बहुत से ऐसे काम होते हैं जिसमें उन लोगों का पैसा ज़्यादा खर्च होता है। तो जीवन को जो है ठीक है, एक चकाचौंध भरी दुनिया जीना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ एक सामान्य जीवन भी जीना चाहिए। अगर आपके पास फोर व्हीलर है तो टू व्हीलर चलाना मत भूलें, साइकिल को चलाना नहीं भूलें। अब तो साइकिल बहुत से कम घरों में देखने को मिलता है।
अपना जो है एक दोस्त ऐसा भी रखें जिससे हम अपनी बातों को शेयर कर सकें। और सबसे बड़ा दोस्त तो माता पिता होता है, सबसे बड़ा शुभचिंतक वही होता है। अगर हमें कुछ होता है तो सबसे ज़्यादा दुख उसे ही होता है। तो अपने माता पिता से ज़रूर बात शेयर करें। अगर डिप्रेशन में हैं तो घर आ जाएँ, अपने माता पिता से मिलें। अपने आप को ऐसे ढालें कि ठीक है, हमारे पास पैसा नहीं है कुछ समय के लिए तो हम एक सामान्य जीवन भी जी लें। तो ऐसे रखना चाहिए। आसमान में उड़ने का सोचें, लेकिन कदम को धरती पर ज़रूर रखें। तो मेरा मानना है कि Sushant Singh Rajput भी अगर अपने जीवन में ये दो बातों को अपनाए होते तो आज वे आत्महत्या नहीं करते, यहाँ तक वो नहीं पहुँचते। वे दूसरे से भी सीख लेते। अमिताभ बच्चन ही अपने जीवन में कितने फॉलोअप फ़िल्म को दिया था, लेकिन बाद में जब वे सफल हुए तो आज भी उनकी उतनी ही मांग है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करें और हाँ, शेयर करना मत भूलें। धन्यवाद।